अखिल भारत हिंदू महासभा की राष्ट्रीय महासचिव निशा कटोच ने जिलाधीश के माध्यम से मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्रालय को एक ज्ञापन सौंपा, जिसमें उन्होंने मांग रखी कि धर्मशाला हॉस्पिटल को मिनीसैटलाइट पीजीआई में तब्दील किया जाए। निशा कटोच ने कहा कि धर्मशाला को स्मार्ट सिटी का दर्जा प्राप्त है, लेकिन धर्मशाला जोनल अस्पताल में स्वास्थ्य सुविधाएं नामात्र है, जिससे लोगों को भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि छोटे छोटे केस भी जोनल हॉस्पिटल द्वारा सीधे टांडा रेफर किए जा रहे हैं। निशा कटोच ने प्रदेश सरकार को स्पष्ट चेतावनी देते हुए कहा कि आगामी पंद्रह दिन में जोनल हॉस्पिटल को मिनीसैटलाइट पीजीआई में तब्दील करने की घोषणा प्रदेश सरकार ने नहीं की तो पंद्रह दिन के बाद अखिल भारतीय हिंदू महासभा जोनल हॉस्पिटल के प्रांगण में अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन शुरू कर देगी।
अ, हमारी और जनता जो है धर्मशाला की और जितना भी ज़िला कांगड़े के लोग हैं उनकी एक ही मांग है स्वास्थ्य को लेकर। जब भी कोई बीमार होता है या किसी को कोई दिक्कत होती है, छोटी से छोटी कोई स्वास्थ्य संबंधी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उनको टांडा मेडिकल कॉलेज भेज दिया जाता है। और कांगड़ा ज़िला ही नहीं, जो साथ में जितने भी उनके साथ लगते ज़िले हैं उन सभी के लोगों के लिए बहुत आसान होता है धर्मशाला अस्पताल पहुंचना। लेकिन धर्मशाला अस्पताल में इस तरह की कोई फैसिलिटी नहीं है। जोनल हॉस्पिटल काफ़ी समय से इस कंडीशन में इस कंडीशन में है कि वहाँ पे अगर एक छोटी सी कोई डिलीवरी भी करवानी हो तो उसके लिए टांडा मेडिकल कॉलेज भेज दिया जाता है। और हमारे अक्सर जैसे लोगों से मिलना जुलना रहता है, काफ़ी ऐसे पेशेंट्स हैं जिनके लिए हम लेकर गए उनको तो उनको टांडा मेडिकल कॉलेज भेज दिया। वहाँ भी उन स्वास्थ्य संबंधी उनको कोई फैसिलिटी नहीं होने के कारण उनको कभी पीजीआई या फिर आईजीएमसी या दूर दूर कहीं भी भेज देना पड़ता है। हमारे पास धर्मशाला एक स्मार्ट सिटी के अंतर्गत आता है और प्रदेश की दूसरी राजधानी है, उसके बावजूद भी यहाँ पर स्वास्थ्य संबंधी कुछ भी इस तरह की फैसिलिटीज़ नहीं है। तो हमने आज डीसी कांगड़ा के माध्यम से ये डेपुटेशन दिया है मुख्यमंत्री महोदय और स्वास्थ्य मंत्रालय के लिए कि जो धर्मशाला रीजनल हॉस्पिटल है उसको मिनीसैटलाइट पीजीआई के में कन्वर्ट कर दिया जाए।
धर्मशाला से ब्यूरो रिपोर्ट।